आज मैं बनाने वाली हूँ स्टिकर्स इस एडेसिव लेबल सीट में, जिसके अंदर हंड्रेड सीट्स हैं, जो मैंने पर्टिकुलरली स्टिकर्स बनाने के लिए ही लिया है। बट इसमें एक लूप होल जो आपको मैं बहुत जल्द बताऊंगी। बट I am excited मेरे नए वाटर कलर ब्रश के लिए। यस, मैंने पहली बार वाटर कलर के लिए उसी के लिए मैंने ब्रश लिया है and they are so good, like literally. Even though ये पेपर वाटर कलर के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, बट इसमें भी ब्रश बहुत अच्छा चल रहा है and I am loving it. Yes, ये पेपर बिल्कुल अच्छा नहीं है वाटर कलर के लिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आपके कंट्रोल पे है नहीं, ये बहुत ज़्यादा ब्लीड करता है, ये बहुत ज़्यादा स्मशफुल है। बट हम लोग इसमें भी कुछ ना कुछ अपने लिए निकाल सकते हैं, हम लोग इसमें लूज पेंटिंग कर सकते हैं। And I like the effect dark and light का थोड़ा कंट्रोल करना हार्ड है इस पेपर में, but we can manage I guess. थोड़ा सा इधर उधर करके बहुत सारा ट्रायल एरर हमें करना पड़ेगा। ये वीडियो मैं दोपहर के टाइम पे मैं शूट कर रही हूँ, तो डायरेक्ट रिफ्लेक्शन वाइट कलर का बहुत ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग आंखों में पड़ता है और फ़ोन में भी अच्छा नहीं आता है। तो मैं अपने कर्टन्स को इस तरीके से इस्तेमाल करती हूँ मोस्ट ऑफ the time कि वो मुझे अच्छे से like balance and light provide करें, and it's work so good. So हम लोग आगे बढ़ते हैं। इस समय भी मैं बनाने वा नहीं बना रही हूँ, मैं बना रही हूँ इस वक्त मैं बना रही हूँ लैवेंडर। एंड टिल now मेरे को लैवेंडर का टचअप अच्छा लग रहा है कि क्योंकि ये जिस तरीके से मैंने बताया ये वाटर कलर के लिए अच्छा नहीं है, लेकिन हम लोग अपने बेनिफिट के लिए यूज़ कर सकते हैं। बट मैंने कुछ ज़्यादा ही कर दिया एंड it's overlooking, but कोई नहीं, स्टिल हाँ हम लोग इस पर काम कर सकते हैं। Let's see हम लोग क्या क्या बना रहे हैं आगे। एंड इवन दो पहला वाला लेवेंडर थोड़ा ज़्यादा हो गया, सेकंड वाला लेवेंडर मुझे पहले से बेटर लग रहा है। हम लोग इसके ऊपर काम कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने ब्रश नंबर टू लिया है जिसका फाइन टिप है और मैं कुछ फाइन स्ट्रोक्स वाले फ्लावर्स बनाना चाह रही हूँ। तो let's see label sheet किस तरीके से रिस्पॉन्ड करता है। For now I think it's working good, चलेगा। अगर थोड़ा मेसी है, हम लोग वैसे ही थोड़ा मेसी फ्लावर्स बना रहे हैं। एंड सम डिटेलिंग्स, या this detailings सही में फूलों में जान डाल देता है। एंड यस, अगर आपको ऐसा फाइन डिटेल ऐड करना है तो आप ध्यान दीजिए कि इसमें बहुत कम अमाउंट ऑफ वाटर हो कि वो ज़्यादा स्मश ना हो और आप थोड़े फाइन स्ट्रोक्स डाल सको। एंड यस, वो आपके कंट्रोल में भी थोड़ा रह सकता है। By the way, I am a clay artist और ये स्टिकर्स मैं freebie एज अपने कस्टमर्स लोग के लिए मैं बना रही हूँ। बट if मैंने ज़्यादा बना लिया क्योंकि मेरे पास हंड्रेड सीट्स हैं तो मैं उसको सेलिंग के लिए भी सोच सकती हूँ, but for now it's for freebie.
मैं यहाँ बना रही थी फूल और बन गया ये बटरफ्लाई, जो कि मुझको अच्छा लग रहा है। ऑफ कोर्स हम लोग पत्तों को नहीं छोड़ेंगे क्योंकि पत्ते भी उतने इंपॉर्टेंट हैं। तो यस, ये one of my favourite leaf है बनाने के लिए and I like it the texture. And again हम लोग यहाँ पर एक फ़ाइन ब्रश का ही इस्तेमाल करेंगे इस फूल को भी बनाने के लिए। एंड ये फूल बहुत सेटिस्फाइंग है बनाने के लिए, इवन ये देखने के लिए भी बहुत सेटिस्फाइंग है मेरे को। Let me know कि अब तक से आपको कौन सा फ्लावर ज़्यादा अच्छा लगा और आप किसको ट्राई करना चाहते हैं। एंड येस, ये जो आप जब हल्का पानी डालोगे तो आपको इस टाइप का पेटल्स मिलेंगे जो कि फ्लावर्स को काफ़ी इन्हेंस करते हैं। एंड उसी तरीके से हम लोग इसके बीच में भी डिटेलिंग ऐड करेंगे। एंड मेक श्योर अगर आप डिटेलिंग वाला चीज़ कर रहे हो तो उसमें आपका पानी का क्वांटिटी कम हो, जैसे इसमें भी मैंने पानी का क्वांटिटी बहुत कम रखा है इस बुशेस में। एंड फाइनली अगर आप कुछ एडिशनल टचअप करना चाहते हो, ऑब्वियसली आप पेन का इस्तेमाल कर सकते हो, वो आपके फूल में और जान डाल देता है, बहुत ज़्यादा जान डाल देता है, ऑलमोस्ट कि वो ज़िंदा होकर बाहर निकलेगा। Obviously it's I am kidding, but बहुत अच्छे लगते हैं, है ना। तो here we are done with our flowers, it's time to cut them out. तो let's go first with yellow one. काटने में समय लगता है। And here we are our stickers. ये रोज़ पहला वाला था एंड उसके बाद मैंने काफ़ी सारे पत्ते एंड फूल पत्तियाँ एंड बटरफ्लाइज एंड लेवेंडर, कुछ cherries and like lot more sticker बनाया मैंने। तो let me know आपको इनमें से कौन सा अच्छा लगा एंड इसमें से एक मैं ट्राई करने वाली हूँ। Let's see कौन सा इसमें आ, जा रहा है। I think this yellow one. And thanks for watching this sticker making process. Let me know which one is your favorite and do subscribe my channel. Bye bye.